जयपुर में अक्षय पात्र मंदिर में फोटो खिंचवाने के दौरान हुई युवक की मौत के मामले में केस दर्ज कर लिया गया है। मृतक देवव्रत के पिता अशोक कुमार ने रामनगरिया थाने में गैर इरादतन हत्या का केस दर्ज करवाया है। पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। मृतक के भाई ऋषि शुक्ला ने बताया कि आठ तारीख को उसका भाई जयपुर में प्लॉट देखने के लिए आया था। इस दौरान वह अक्षरधाम मंदिर में बाहर मंदिर के पास फोटो भी खिंचवा रहा था। इसी दौरान वहां लगा बोर्ड नीचे गिर गया, जिससे देवव्रत गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया था। यह दुर्घटना मंदिर प्रशासन की लापरवाही के तहत हुई है, जिसकी एफ I R ग्यारह अगस्त को रामनगरिया थाने में दर्ज करा दी गई है। पुलिस ने आश्वासन दिया है कि मंदिर प्रशासन के खिलाफ उचित कार्यवाही करेंगे। देवव्रत के चार महीने का बेटा और छह साल की बेटी और पत्नी है। रामनगरिया थाने में ए एस I Kailash Chand ने बताया कि अशोक कुमार शुक्ला की ओर से रिपोर्ट दी गई है, जिसे I P C की धारा तीन सौ चार ए के तहत दर्ज किया गया है। जांच की जाएगी कि जिस पत्थर के गिरने से देवव्रत की मौत हुई है वह कब लगाया गया था, क्या वह कमजोर स्थिति में था, इसमें मंदिर प्रशासन की क्या कमी रही, अनुसंधान किया जाएगा। दौसा के बांदीकुई में रहने वाला बत्तीस साल का देवव्रत शुक्ला पिछले शनिवार को जयपुर आया था। जगतपुरा में रहने वाले अपने दोस्त भूपेश शर्मा के यहाँ ठहरा देवव्रत सोमवार को पी एफ कार्यालय जयपुर जाने वाला था। जगतपुरा से निकले तो देवव्रत और भूपेश जगतपुरा में स्थित अक्षयपात्र मंदिर में स्थित बलराम मंदिर में चले गए। वहां से वापस लौटे और मंदिर के पत्थर के बोर्ड के नीचे खड़े होकर फोटो खिंचाने लगे। फोटो खींचे जाने दौरान ही पत्थर का बोर्ड देवव्रत के सिर पर आ गिरा। उसे अस्पताल भी ले जाया गया, लेकिन उसकी मौत हो गई। देवव्रत के पिता अशोक ने बताया कि बोर्ड क्षतिग्रस्त था, हर रोज हजारों लोग उसके नीचे से गुजरते हैं, फिर भी प्रशासन ने उस पर कोई चेतावनी बोर्ड नहीं लगाया। उनकी लापरवाही से बेटे की मौत हो गई है।